हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों यहाँ पर आज के न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पर ये प्रिंट हुआ है और यहाँ पर जो प्रिंट हुआ है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि न्यूज़पेपर में प्रिंट हुआ है कि झारखंड में अगले दो माह में यहाँ पर बम्पर बहाली आएगी। तो यहाँ पर आ, जो है एक दो दिन पहले यहाँ पर कैबिनेट मीटिंग हुई थी, जिसमें निर्देश दिया गया था कि 31 अक्टूबर तक जो है जितनी सारी नियमावली में विसंगतियाँ हैं, जितनी सारी परेशानियाँ हैं, कठिनाइयाँ हैं, उसको 31 दिसंबर तक सॉल्व कर लिया जाए, उसे दूर कर लिया जाए और उसके बाद यहाँ पर जो खाली पद पड़े हुए हैं, रिक्त पद पड़े हुए हैं, उनमें बहाली की जाए, नियुक्ति की जाए। तो इसी को लेकर कल जो है यहाँ पर आ, सभी सचिव, प्रधान सचिव, मुख्य सचिव, सचिव विभाग के जो अन्य अन्य विभाग के अलग अलग विभाग के सचिव हैं, उन सभी की कार्यशाला का आयोजन किया गया और वहाँ पर बताया गया कि जितनी सारी विसंगतियाँ हैं तो इन सभी को दूर करें जल्द से जल्द। और अगर यहाँ पर जो है सभी विसंगति दूर कर ली जाती हैं तो नवंबर माह से वैकेंसी आना जो है वो शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर फिलहाल 31 अक्टूबर तक जो आदेश दिया गया है उसमें सभी सचिव जुट गए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि कौन-कौन से पद जो है यहाँ पर रिक्त हैं, कितने पद रिक्त हैं किस विभाग में। तो यहाँ पर आइए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे अधिक जो पद रिक्त हैं वो 1.25 लाख शिक्षा के क्षेत्र में है, यानी कि टीचर की जो नियुक्ति की जानी है 1.25 लाख है। कृषि विभाग में साढ़े तीन हज़ार है और दूसरा जो सबसे बड़ा पद खाली है वो पुलिस में है, यानी कि आरक्षी में यहाँ पर देख सकते हैं कि अलग-अलग जो कैटेगरी के अलग-अलग वर्ग के पद जो है वो रिक्त है, करीब बीस हज़ार। झारखंड पुलिस में बीस हज़ार पद जो है वो रिक्त हैं। कुल झारखंड में लगभग पाँच लाख स्वीकृत पद हैं, लेकिन उनमें से आधे जो यहाँ पर खाली है और इन्हीं में नियुक्ति की जानी है। तो जितनी सारी यहाँ पर सूची दी गई है तो इनमें एक ही बार तो बहाली नहीं आएगी। अढ़ाई लाख मान लीजिए सपोज कि अगर यहाँ पर वैकेंसी रिक्त है तो एक ही बार यहाँ पर आपका नहीं आएगा वैकेंसी, इसमें पार्ट पार्ट करके आएगा। सपोज अगर यहाँ पर झारखंड पुलिस में अगर बीस हज़ार पद रिक्त है तो यहाँ पर इसमें हो सकता है कि तीन हज़ार आए, पाँच हज़ार आए, सात हज़ार आए, इस तरह से करके जो है वो पार्ट बाय पार्ट यहाँ पर नियुक्ति आएगी, एक ही बार नहीं आएगी। ठीक है, तो इसलिए आप अपनी तैयारी में लग जाएं, कमर कस लें और समय भी आपको काफ़ी नहीं मिलेगा। जब विज्ञापन आ जाएगा तो ऐसे में आपको पता भी नहीं चलेगा कि विज्ञापन कब आया और एग्जाम कब हो गया। तो आप अभी से तैयारी करें और अपनी तैयारी में कोई भी कमर जो सिलेबस के अनुसार है उसके अकॉर्डिंग तैयारी करें और अभी से लग जाएँ, कमर कस लें और अगले दो से तीन महीनों में आपकी जो है तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। तो ऐसी स्थिति में आप बेहतर पोजीशन पर रहेंगे। ठीक है, नौकरी लेने के दावेदार बन जाएंगे आप। तो ऐसे में आप यहाँ पर इन सभी विभागों के लिए, जिस भी विभाग में आप इंटरेस्टेड हैं, तो जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस जो है आपको पता है, पैटर्न पता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हैं। रीजनल लैंग्वेज भी आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं चूज करना है, तो उसकी भी आप तैयारी कर लें अभी से। फ़िलहाल आपके पास समय है और विज्ञापन जब भी जारी होगा तो फिर आपके पास समय नहीं मिलेगा। तो ये जो वैकेंसी आएगी पार्ट बाय पार्ट में आएगी और क्योंकि ये राजनीतिक से कहीं ना कहीं प्रेरित होती है, सरकारी जो वैकेंसी होती है, नियुक्ति होती है, तो इसलिए ये चीज़ें जो है वो राजनीतिकरण इसका भी किया जाएगा। तो इसलिए पार्ट बाय पार्ट करके वैकेंसी यहाँ पर आएगी। झारखंड पुलिस में बीस हज़ार पद रिक्त हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। नहीं में भी तो तीन हज़ार से पाँच हज़ार, सात हज़ार वैकेंसी जो है वो आ सकती है। झारखंड शिक्षा में यहाँ पर वन पॉइंट टू फाइव लाख है, लेकिन यहाँ पर पच्चीस हज़ार जो है वो आसपास आने के संभावना है। तो इस तरह से मनरेगा में यहाँ पर देख लीजिए पचास हज़ार पद जो है वो रिक्त हैं मनरेगा में। उत्पाद विभाग में भी यहाँ पर पचास हज़ार पद रिक्त हैं, अलग-अलग जो वर्ग होते हैं उसमें। ग्रामीण विकास विभाग में सोलह सौ पद रिक्त हैं। श्रम नियोजन विभाग में नौ सौ पद रिक्त हैं। स्वास्थ्य विभाग में सात सौ पचास पद रिक्त हैं। उत्पाद विभाग में पाँच सौ विभाग, पाँच सौ यहाँ पर पद रिक्त हैं। कल्याण विभाग में पाँच सौ पद रिक्त हैं। उद्योग में सौ पद और परिवहन विभाग में भी सौ पद यहाँ पर रिक्त हैं। तो इन सभी पदों पर जो है वो नियुक्ति की जाएगी, थोड़ी-थोड़ी करके की जाएगी, एक ही बार ये बहाली नहीं आएगी, ठीक है। तो इसलिए आप अपनी तैयारी जो है वो करते रहिए और बहाली जो है वो बहुत ही जल्द आएगी, ठीक है, बहुत ही जल्द आएगी अगर सब कुछ ठीक रहा और यहाँ पर सारी खामियां जो है वो दूर कर ली गई तो। तो ये कार्यशाला में सभी सचिव जो हैं उनको निर्देश दिए गए हैं कि आप जल्द से जल्द सभी विसंगतियों को दूर करें और नियुक्ति के लिए आगे बढ़ें। तो ये बड़ी अपडेट्स फिलहाल यहाँ पर निकल कर आ रही है। इन सभी विभागों में नियुक्ति की जानी है। तो यहाँ पर आप जो है तैयारी में लग जाइए अपनी जी जान से। अब ये अंतिम समय आपके लिए है। तो दोस्तों फिलहाल ये अपडेट्स थी, आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स आप तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।